हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम करने जा रहे हैं R S Aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है, एक्सरसाइज नाइन है, उसमें congruence of triangles and inequalities in a triangle, और इसका क्वेश्चन नंबर 26 है, जिसमें क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि इसमें ट्रू या फॉल्स आपको बताना है। तो वो क्वेश्चन क्या है वो देखिए। If two sides and an angle of one triangle are equal to two sides and an angle of another triangle, then the two triangles must be congruent. तो ये दिया हुआ है कि अगर एक ट्रायंगल की दो साइडें, जैसे कि यहाँ पर दो साइडें हैं, और एक एंगल, जैसे कि मान लेते हैं कि ये वाला एंगल है, ये दूसरे ट्रायंगल के अंदर दो साइडें और एक एंगल के बराबर गिवन है, तो वे दोनों ट्रायंगल्स पक्का है, मस्ट होंगे ही होंगे कॉन्ग्रेंट। तो ये फॉल्स है। ये फॉल्स क्यों है? क्योंकि वो एंगल्स उन दो साइडों के बीच में होना चाहिए था। अब ये वाला एंगल भी दिया जा सकता था इस वाले एंगल के बराबर, तो ऐसा ये जो तब होता है और प्रॉपर्टी लगती है साइड एंगल साइड की, तो जो एंगल है वो दोनों साइडों के बीच में आना चाहिए, जो कि है अगर ये वाली दो साइडें दे रखी है तो ये वाले एंगल होना चाहिए। दूसरे ट्रायंगल के अंदर ये वाली साइड इसके बराबर दे रखी है और ये वाली साइड है वो इस साइड के बराबर दे रखी है, तो ये वाला एंगल होना चाहिए था। अब ये वाला एंगल तो नहीं है ना, क्योंकि यहाँ पर ये वाला केस भी होता है जो कि हम मैंने ड्रॉ कर रखा था, ये वाला केस भी हो सकता है, इसलिए स्टेटमेंट अप्रोप्रिएट तरीके से नहीं लिखी हुई। इसलिए यहाँ पे अगर ये वाली करेक्शन होती है तो आप, आपको क्योंकि इसका कारण भी लिखना है कि ये फॉल्स है तो क्यों है, तो आपको लिखना होगा the statement must be, the statement must be, ये वाली होनी चाहिए कि if two angle two sides and angle included, ये वाली चीज और आनी चाहिए थी, included between the two sides, ठीक है, ये वाली चीज जो है यहाँ होनी चाहिए थी इस जगह पर, और ये मैं काट देता हूँ। फिर आगे of one triangle are equal to two sides and an angle of another triangle, an angle between, यही बात फिर आनी चाहिए थी, बिटवीन या इंक्लूडेड जो इस, जो ये वाली चीज़ लिखी थी मैंने, यही वाली चीज़ आप इसमें लिखेंगे, included between the two sides. तो यहाँ ये चीज़ आनी चाहिए थी, ठीक है, तब ये स्टेटमेंट ट्रू होती है। और फिलहाल ऐसा नहीं दिया हुआ इसलिए ये करेक्ट नहीं है, और फॉल्स है तो क्यों है मैंने आपको बता दिया, और स्टेटमेंट आएगी तो कौन सी आएगी वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ओके, तो फिर इतना ही काफ़ी है ये। अब आपको क्या करना है, आपको करना है वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो कर दीजिए, शेयर करना है अपने दोस्तों को ताकि वो भी इससे फ़ायदा ले सके, कमेंट करना है अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, और बेल आइकन के बटन को दबा करके साथ ही साथ ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। तो thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट कोई solution. Always have a great time, bye.